नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि Congress Party आज काले कपड़े पहन करके लगातार प्रदर्शन कर रही है। उनका कहना है कि महंगाई और बेरोजगारी के मुद्दे पर Congress Party ये प्रदर्शन कर रही है, लेकिन इन सब के बीच लगातार सोशल मीडिया पर अब ये बातें सामने आ रही है कि आज 5 अगस्त है और 5 अगस्त 2019 के दिन भारतीय संविधान का काला धब्बा कहना, कलंक कहना गलत नहीं होगा। दरअसल धारा 370 को जिसे कि कश्मीर से हटा दिया गया था और 5 अगस्त 2020 की ही वही तारीख है जिस दिन श्री राम जन्मभूमि में रामलला मंदिर का शिलान्यास प्रधानमंत्री Modi के द्वारा किया गया था। अब इन सब के बीच ये सवाल उठ रहा है कि जिस तरीके से महंगाई और बेरोजगारी के लिए आज का दिन Congress Party ने चुना, चुना है काले कपड़े पहन करके प्रदर्शन करने का, तो 5 अगस्त की ये तारीख सिर्फ एक संयोग है या इसके पीछे कोई बड़ी साजिश है? क्योंकि लगातार जब धारा 370 हटाने की बात कही जा रही थी तब यही पार्टी थी, यही विपक्ष थी जो लगातार इस बात का विरोध कर रही थी जम्मू कश्मीर से धारा 370 ना हटाया जाए। इसी के साथ ही श्री राम जन्मभूमि को लेकर के भी लगातार विपक्षियों के द्वारा सवाल किया जा रहा था और Congress Party ही वही पार्टी है जिसने कि 2007 में एक एफिडेविट भी कोर्ट में दायर की थी राम सेतु को लेकर के, जिसमें यह कहा गया था उनकी पार्टी के द्वारा कि श्री राम जो है क्या उन्होंने जन्म लिया है या नहीं, ये बस एक काल्पनिक घटना मात्र है। आपको बता दें कि श्री राम पर सवाल उठाने वाले Congress पार्टियों ने आज का दिन चुना है। इसको लेकर के तमाम तरीके से लोगों ने सोशल मीडिया पर Congress Party के इस प्रदर्शन को ढकोसला बताया है, ढोंग बताया, नाटक बताया। साथ ही कहा कि 5 अगस्त के दिन इस तरीके से प्रदर्शन करना Congress की सोची समझी साजिश का हिस्सा है, क्योंकि वो काले कपड़े पहन करके जिस तरीके से ये अहम फैसले BJP Govt के द्वारा लिए गए हैं उनका मातम मना रही है और इस वजह से आज संसद में वो काले कपड़े पहन करके प्रदर्शन कर रही हैं। आपको बता दें कि महंगाई और बेरोजगारी के मुद्दे पर Congress आज दिल्ली समेत पूरे देश में विरोध प्रदर्शन कर रही है। इस प्रदर्शन में हिस्सा ले रहे Congress कार्यकर्ताओं और नेताओं ने आज काले रंग के कपड़े पहने और जिन्होंने काले रंग के कपड़े नहीं पहने उन्होंने अपनी बाजू पर काली पट्टी बांध रखी है। दरअसल BJP नेता ने भी इस पर पलटवार किया और उन्होंने कहा कि काले कारनामे को अंजाम देने वाले आज काले कपड़े पहन करके प्रदर्शन कर रहे हैं। आपको बता दें कि जम्मू कश्मीर में धारा 370 को भी 5 अगस्त को हटाया गया था। 2019 में BJP को ऐतिहासिक जीत लोकसभा चुनाव में हासिल हुई थी और एक बार फिर से प्रधानमंत्री Narendra Modi ने प्राइम मिनिस्टर के रूप में दोबारा से शपथ ली थी, जिसके बाद ये फैसला केंद्र सरकार के द्वारा लिया गया और गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा वहां पर धारा 370 हटाने का फैसला किया गया। आपको बता दें कि केंद्र सरकार के फैसले के बाद प्रधानमंत्री Narendra Modi ने जब पहली बार देश को संबोधित किया तो उन्होंने नए कश्मीर की लकीर खींची। इसमें शांति, विकास और राज्य के बढ़ावे के लिए इस फैसले को जरूरी बताया गया। आपको बता दें कि PM Modi ने इस दौरान सभी से जम्मू कश्मीर का साथ देने, वहां निवेश करने की अपील भी की थी। इसी के साथ ही आपको बता दें कि भारत सरकार ने जब ये फैसले लिया तो पाकिस्तान की ओर से दुनिया भर में इसका हल्ला मचाया गया था, फिर चाहे वो अमेरिका के सामने हो या फिर यूएन, लेकिन हर तरफ भारत ने कूटनीति तौर पर पाकिस्तान को मात दी। इसी के साथ ही भारत का दुनिया को संदेश दिया कि यह मसला भारत का आंतरिक मुद्दा है। इसी दौरान यूरोपियन यूनियन के कुछ सांसद भी जम्मू कश्मीर के दौरे पर भी आए थे। इसी के साथ ही आपको बता दें कि 5 अगस्त ही वो तारीख है जिस दिन अयोध्या के राम जन्मभूमि में Ram mandir के शिलान्यास के 2 साल पूरे हो गए। इसी के साथ ही आपको बता दें 5 अगस्त की ही वो तारीख है जिस दिन 2020 में प्रधानमंत्री Narendra Modi के द्वारा श्री राम जन्मभूमि में Ram mandir का शिलान्यास किया गया। मंदिर की आधारशिला पीएम के द्वारा रखी गई। उस समय देश और दुनिया के करोड़ों राम भक्तों के मन में एक उम्मीद जगी और Ram mandir के निर्माण का सपना अब साकार होता हुआ दिखाई दे रहा है। आपको बता दें इसको लेकर के लगातार BJP हर कदम पर आंदोलन करती रही, Ram mandir के मुद्दों को लेकर के हर बार उठाती रही। इसी के साथ ही न जाने कितने कार सेवकों ने इसको लेकर के अपनी जान भी कुर्बान की और जब सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये फैसला आया तो इसे एक ऐतिहासिक फैसला बताया गया। लेकिन इन सब के बीच में नोटिस करने वाली ये बात है कि आज ही के दिन यानी कि 5 अगस्त को Congress Party जिस तरीके से प्रदर्शन कर रही है तो उसको यही कहा जा रहा है लोगों के द्वारा। ये अपने आप में बड़ा सवाल है कि 5 तारीख को भारतीय इतिहास, भारतीय संविधान में इतनी अच्छी चीजें हुई हैं, चाहे फिर वो धारा 370 की बात करें या फिर Ram mandir की आधारशिला की बात करें। आज ही के दिन Congress का इस तरीके से प्रदर्शन करना, काले कपड़े को पहन करके, कहीं ना कहीं वो ये दिखा रहा है कि वो किस कदर अपना विरोध दर्ज करा रहे हैं। इसी के साथ ही आपको बता दें कि Twitter पे तमाम लोगों ने अपने रिएक्शंस इस मुद्दे पर दिए हैं। इसी के साथ ही पत्रकार अमन चोपड़ा लिखते हैं, पाँच अगस्त को काला दिवस मनाने के लिए बहुत सोच के चुना गया है। इसी के साथ ही पत्रकार अमीश देवगन भी ट्वीट करते हुए लिखते हैं कि कश्मीर में धारा 370 खत्म होने और अयोध्या में Ram Mandir निर्माण के शिलान्यास की वर्षगांठ पर काले कपड़े पहनकर प्रदर्शन करना महज क्या एक संयोग है। आपको बता दें कि वहीं एक Twitter यूजर लिखते हैं कि अरे भाई, पांच अगस्त को Ram Mandir शिलान्यास और 370 धारा हटाई गई थी, अब आज ही के दिन कांग्रेसी काले कपड़े नहीं पहनेंगे तो कब पहनेंगे? मातम का दिन इनके लिए आज। इसी के साथ ही मनीष ठाकुर लिखते हैं, Congress ने काला दिन के लिए पांच अगस्त ही क्यों चुना? इसलिए क्योंकि इसी दिन 370 खत्म हुआ, इसी दिन सर्जिकल स्ट्राइक और इसी दिन Ram Mandir का शिलान्यास हुआ। सच में Modi से इतनी नफरत है Congress को कि वो भारत से नफरत करने लगे। तभी तो महंगाई जैसे मुद्दे पर बाकी विपक्ष उनके साथ आज खड़ा नहीं दिखाई दे रहा। इसी के साथ ही लक्ष्मी सिंह नाम की एक यूजर लिखती हैं, धारा 370 खत्म होने और Ram Mandir निर्माण के शिलान्यास की वर्षगांठ पर काले कपड़े पहनकर mallikarjun kharge का प्रदर्शन करना महज संयोग है। आपको बता दें, इस तरीके से सवालिया निशान तमाम Twitter यूजर खड़े कर रहे हैं और बार-बार ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि 5 अगस्त वो दिन था जिस दिन करोड़ों राम भक्तों को खुशी की खबर सुनने को मिली, जब Ram Mandir का शिलान्यास हुआ, उन आधारशिला रखी गई। इसी के साथ ही कश्मीर के इतिहास के सबसे काले दिन, सबसे बड़ा जो कलंक था धारा 370, उसको हटाया गया और इसी दिन Congress का इस तरीके से विरोध करना, काले कपड़े में विरोध करना कहीं ना कहीं अपने आप में एक बड़ा सवालिया निशान खड़ा करता है। आपको बता दें, वहीं Congress के इस प्रदर्शन पर पलटवार करते हुए BJP नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री राजीव प्रताप रूडी ने कहा कि काले कारनामे वाले लोग काले कपड़े पहनकर घूमे तो कोई आश्चर्य नहीं होता। BJP राष्ट्रीय प्रवक्ता, लोकसभा सांसद और पूर्व केंद्रीय मंत्री राजीव प्रताप रूडी ने सीधे तौर पर Congress Party पर हमला बोला और कहा कि काले कारनामे वाले लोग काले कपड़े पहनकर घूमे तो कोई बहुत आश्चर्य नहीं होता है। उन्होंने साथ ही आगे ये भी कहा कि Congress प्रत्यक्ष रूप से अपने अभियान को जारी रखना चाहते हैं और काले कपड़े पहनकर यही संदेश देना चाहते हैं। इसी के साथ ही जिस तरीके से देखा जा रहा है कि आपको बता दें, महंगाई, खाद्य पदार्थों पर लगाए गए जीएसटी और ED के दुरुपयोग का आरोप लगाते हुए Congress नेताओं और कार्यकर्ताओं ने शुक्रवार को काले कपड़े पहनकर अपना विरोध दर्ज कराया। सदन के अंदर भी Sonia Gandhi और Rahul Gandhi समेत तमाम Congress के सांसदों ने काले कपड़े पहनकर या अपने बाहों में काली पट्टी बांधकर अपना विरोध दर्ज कराया। आपको बता दें कि राष्ट्रपति भवन तक मार्च कर रहे Rahul Gandhi को पुलिस ने इस दौरान विजय चौक के पास हिरासत में भी लिया है। वे कांग्रेसी सांसदों के साथ काले कपड़े पहनकर संसद भवन से राष्ट्रपति भवन तक मार्च कर रहे थे। पुलिस ने इन सांसदों को विजय चौक से आगे बढ़ने की इजाजत नहीं दी। साथ ही Rahul Gandhi ने इस कार्रवाई पर कहा कि ये लोकतंत्र की हत्या हो रही है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि हम शांति से राष्ट्रपति भवन जाना चाहते थे। रैली में सभी लोग राज्यसभा और लोकसभा के सांसद हैं, मगे, मगर हमें जाने की अनुमति नहीं दी जा रही है। साथ ही Rahul Gandhi ने कहा कि महंगाई और बेरोजगारी के मुद्दे को लेकर लोकतंत्र की हत्या हो रही है। आपको बता दें कि ये विरोध प्रदर्शन निकालने से पहले भी Rahul Gandhi ने अपने हेडक्वार्टर में प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था और इस दौरान भी उन्होंने सीधे तौर पर कहा कि जिस लोकतंत्र को बनाने में 70 वर्ष लग गए उसे मात्र 8 सालों में पूरी तरीके से उसकी हत्या कर दी गई। आपको बता दें, इससे पहले Congress Party के हेडक्वार्टर में भी Congress नेता Rahul Gandhi ने इस प्रदर्शन के शुरू होने से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उस वक्त भी BJP पर आरोप लगाए थे, जिसके बाद आ, तमाम BJP के नेताओं ने, चाहे फिर वो रविशंकर प्रसाद हो और इसी के साथ ही संबित पात्रा समेत तमाम नेताओं ने Congress पर हमला बोलते हुए उन्हें वो दिन याद दिखाया जब इंदिरा गांधी के द्वारा इस देश में इमरजेंसी लागू कर दी गई थी अचानक से रातों रात, और उस दौरान न जाने कितने पत्रकारों और कितने राजनेताओं को जेल में डाल दिया गया था जो कि विपक्ष के थे। इन तमाम बातों को याद दिलाया और बार-बार सोशल मीडिया पर यही सवाल उठाया जा रहा है कि क्या आज के दिन यानी कि 5 अगस्त को इस तरीके से Congress का प्रदर्शन करना एक संयोग है या पूरी तरीके से सोच समझकर इस तरीके से प्रदर्शन को अंजाम दिया जा रहा है। आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।